hello friend, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Rashid ki business idea। जो भाई इस चैनल पे नए आए हैं उनसे कहेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बनी बेल आइकन की घंटी को भी ज़रूर दबा लें ताकि आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आज पहुंच गया हूं Ainkho मंडी और ये मंडी सप्ताहिक है, प्रति एक गुरुवार को लगता है और ये मंडी बिहार के पटना डिस्ट्रिक्ट में आता है, नियर दुल्हिन बाजार। दुल्हिन बाजार से इस मंडी की दूरी हाफ किलोमीटर के आसपास है, तो आप बहुत आसानी से इस मंडी में आ सकते हैं। और इस मंडी में काफ़ी शानदार गाय dairy farm के लिए भी उपलब्ध हो जाती है। तो पूरी डिटेल में जानकारी देंगे आज की मंडी के बारे में, बने रहें वीडियो में अंत तक। तो सबसे पहले इस गाय के बारे में बात करेंगे जो कि काफ़ी शानदार हाइट लेंथ में गाय है, अडर क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया बनाकर रखी है। तो पूरी डिटेल में इस गाय की जानकारी देने वाला हूं। तो चलेंगे थनों की तरफ और इसका जो अडर की बनावट है वो दिखाना चाहेंगे आपको। हालांकि गाय जो है छः दांत पे बताई जा रही है और देख सकते हैं थनों की बनावट, और करीब से इसका थन कवर करना चाहेंगे, काफ़ी कसा हुआ थन है और छः दांत पे ये गाय बताई जा रही है। मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में 16 लीटर बताई गई है, दोनों समय का 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में है। तो एक बार देख सकते हैं थनों की बनावट, काफ़ी साफ़ सुथरा थन है, बिल्कुल कसा हुआ थन, छः दांत पे है, 16 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में बताई जा रही है। 57,000 इस गाय का डिमांड रखा गया है, सत्तावन हज़ार रुपया। बच्चा इसके नीचे मेल है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय, जो कि बच्चा देख पा रहे हैं आप बैठा हुआ है, ब्लैक एंड वाइट बच्चा। तो फ्रंट साइड से भी आपको दिखाया। मंडी काफ़ी अच्छी लगी है और 14-15 लीटर वाली 16 लीटर वाली गाय आज की मंडी में उपलब्ध है। तो बने रहें वीडियो में, और भी गाय का डिटेल देने वाला हूं आपको। तो चलिए अब जानते हैं इस गाय का डिटेल क्या है। इस गाय का डिटेल क्रॉस ब्रीड में है, जर्सी से क्रॉस ये गाय। तो इसके नीचे भी मिल्किंग कैपेसिटी काफ़ी बढ़िया है, देख सकते हैं थनों की बनावट काफ़ी बढ़िया इस गाय का थन जो है बनाकर रखी है ये गाय। दांत में मिल चुकी है, एक बार और बाहर निकालेंगे इस गाय को ताकि थन वगैरह आपको और अच्छे से समझ में आ सके और ये गाय का चाल वगैरह भी आप देख सकें, कहीं से कोई दिक्कत तो नहीं है। देख सकते हैं अडर क्वालिटी दांत में मिल चुकी है। इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी 13 लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो 42,000 इस गाय का डिमांड रखा गया है, जो कि प्राइस मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। बच्चा मेल है, तो अगर आपको ये गाय मेरे हिसाब से बत्तीस से चौंतीस हज़ार तक मिल जाती है तो काफ़ी अच्छी गाय है। 13 लीटर तो नहीं, लेकिन दोनों समय में मेरे हिसाब से 10 लीटर इसे दूध करना चाहिए। और गाय भी काफ़ी शानदार है, देख सकते हैं अडर क्वालिटी, लेवटी का गैप भी काफ़ी बढ़िया। तो चलिए आगे बढ़ेंगे और जानेंगे ये गाय का डिटेल, जो कि ये गाय भी काफ़ी साफ़ सुथरी और मात्र चार दांत पे बताई जा रही है। और मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में 15 लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है। तो और भी डिटेल देने वाला हूँ, थोड़ा सा वो साइड से वीडियो कवर करना चाह रहा हूँ, लेकिन काफ़ी यहाँ पर गाय बंधी हुई है जिसके वजह से वो साइड जाना पॉसिबल नहीं है।
और हर गाय को बाहर निकलवाना भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि मंडी में कस्टमर लगे रहते हैं, तो बातचीत ऑनर द्वारा होती रहती है, तो जिसके वजह से समस्या आता है। तो खैर ये गाय का डिटेल आपको देता चलूँ। चार दांत पे है, पंद्रह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी दोनों समय का और फिफ्टी एट थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा इसके नीचे फीमेल जो कि राइट साइड में देख रहे हैं खड़ा हुआ बच्चा जो वाइट कलर है वो इसी का बच्चा है और फीमेल बच्चा बाछी बच्चे के साथ में ये गाय। तो देख सकते हैं थनों की बनावट एक बार और, काफ़ी अच्छी गाय, ये भी मुझे बहुत पसंद आई और ल्यूटी का गैप भी काफ़ी बढ़िया है। पंद्रह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, फिफ्टी एट थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। तो आगे इस गाय का आप डिटेल जानेंगे। ये गाय भी काफ़ी बढ़िया हाइट लेंथ में है, तो करीब से इसका वीडियो कवर करना चाहेंगे और पूरी डिटेल देंगे क्या इसका डिटेल है। तो काफ़ी दूर तक लेकर चले गए घुमाने के लिए, तो करीब से एक बार इसका वीडियो कवर करके आपको सारी डिटेल देने वाला हूँ। देख सकते हैं गाय का लेंथ काफ़ी बढ़िया, हाइट भी अच्छा है। तो थनों की बनावट आप देख पा रहे हैं। फिर से एक बार घुमाने के लिए आगे बढ़ा दिया, तो थोड़ा सा वेट करना होगा करीब आने के लिए। देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया गाय और हाइट लेंथ में काफ़ी शानदार ये भी गाय है और दांत में मिल चुकी है और इसके नीचे भी मिल्किंग कैपेसिटी तेरह लीटर दोनों समय का बताया जा रहा है, जो कि दांत में मिली हुई गाय है। और डिमांड की अगर बात की जाए तो फोर्टी सिक्स थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया है। करीब से वीडियो कवर कर रहा हूँ, देख सकते हैं गाय काफ़ी अच्छी है हाइट लेंथ में, नो डाउट थोड़ा सा दुबली पतली है लेकिन काफ़ी बढ़िया ये भी गाय दांत में मिल चुकी है और फोर्टी सिक्स थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया था। तो चलिए इस गाय का आपको डिटेल दे दूं, जो कि कद काठी में बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन गाय ये भी बहुत ही शानदार, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया ये मंडी बहुत ही शानदार लगती है और इसमें एक से बढ़कर एक गाय देखने को मिल जाता है। तो ये गाय का डिटेल ये है कि छः दांत पे है और इसके नीचे मिल्किंग कैपेसिटी जो बताई जा रही है वो दोनों समय का चौदह लीटर बताया जा रहा है। डिमांड की अगर बात की जाए तो बासठ हज़ार रुपये डिमांड रखा गया है, जो कि प्राइस मुझे ज़्यादा लगा बासठ हज़ार रुपया। बच्चा फीमेल है, ये प्लस पॉइंट है। तो गाय वैसे काफ़ी अच्छी है खूबसूरती में और मिल्किंग में भी। तो चलिए आगे इस गाय का आपको डिटेल देता चलूँ, जो कि ये भी गाय दांत पे मिल चुकी है और पूरा लेंथ देख सकते हैं इस गाय का और दांत में मिली हुई गाय और इसके नीचे दूध की कैपेसिटी बारह लीटर बताई जा रही है। डिमांड आगे बताने वाला हूं, एक बार करीब से इसका और वीडियो कवर करना चाहेंगे थन वगैरह का, ताकि आपको ऑर्डर क्वालिटी देखकर समझ में आए कि वाकई में ये बारह लीटर दूध करेगी या फिर उससे कम मिल्किंग होगा इसके नीचे। तो देख सकते हैं थनों की बनावट। तो ये गाय भी बारह लीटर तो नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से दोनों टाइम में साढ़े नौ दस लीटर दूध इसे भी निकालना चाहिए। डिमांड इस गाय का पैंतालीस हज़ार रुपया रखा गया है। बच्चा मेल जो कि देख पा रहे हैं आप, लाल कलर का बच्चा है, बाछा बच्चे के साथ में ये गाय आज की मंडी में फोर्टी फाइव थाउजेंड में सेल के लिए अवेलेबल है। बारह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है, दांत में मिली हुई गाय है। तो कमेंट ज़रूर करें इस मंडी के बारे में, अपना राय ज़रूर दें। चलिए आगे इस गाय का आप डिटेल जानते हैं, जो कि ये भी गाय तो हाइट लेंथ में काफ़ी बढ़िया है, लेकिन थोड़ा सा मुझे समस्या इस गाय में देखने को मिला। आप लोग थोड़ा सा गौर करेंगे पैरों के ऊपर में, देख सकते हैं जो पीछे साइड का दोनों पैर है, एक बार और घुमाने के लिए कहा है, वो साइड से कवर करेंगे वीडियो ताकि आपको क्लियर समझ में आ जाए क्या समस्या है इसके अंदर। हालांकि दांत में मिली हुई गाय है और चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताया जा रहा है। देख सकते हैं पैर किस तरह से बाहर साइड में फेंक कर चल रही है। तो यही समस्या है इसके अंदर। तो आप जब भी मंडी में गाय लें तो मिल्किंग करके देख लें, गाय को चला कर देख लें ताकि किसी तरह का कोई समस्या ना हो। और पचास हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा मेल है, चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी बताई जा रही है इस गाय के नीचे में। तो चलिए एक ये गाय है, इसका भी डिटेल दे दूं और एक दो गाय का वीडियो कवर करेंगे, फिर धीरे धीरे वीडियो भी बड़ा होता जाएगा। तो बहुत सारे भाई तो वीडियो ज़्यादा बड़ा देखना पसंद भी नहीं करते हैं, तो कोशिश करता हूं कि ज़्यादा बड़ा वीडियो ना ले जाया जाए, कम से कम नौ दस मिनट के अंदर ही रखा जाए। तो ये गाय भी चार दांत पे बताई जा रही है और देख सकते हैं थनों की बनावट, बारह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में भी बताई जा रही है। डिमांड की अगर बात की जाए तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। थनों की बनावट आपने देखा, गाय ये साइड से थोड़ा सा कवर करने में वीडियो दिक्कत हो रहा है, जैसे उस वाले एंगल से वीडियो इसका कवर करना चाहेंगे, देख सकते हैं। तो आपको यहाँ से क्लियर समझ में आ रहा होगा, जो गाय के बॉडी की बनावट है, हाइट लेंथ है, वो आपको क्लियर अब समझ में आ रहा होगा। तो चार दांत पे गाय, जैसा कि मैंने बताया, बारह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, फिफ्टी सिक्स थाउजेंड इसका डिमांड रखा गया है। बच्चा फीमेल है तो प्राइस ज़्यादा है, फोर्टी थाउजेंड के नीचे होना चाहिए इसका प्राइस, तो काफ़ी बढ़िया होता। चलिए इस गाय का आप डिटेल देता चलूँ आपको। ये गाय भी जर्सी का परसेंटेज इसमें काफ़ी बढ़िया है, हालांकि प्योर ब्रीड तो जर्सी में नहीं है ये, लेकिन परसेंटेज इसमें अच्छा है और मिल्किंग कैपेसिटी भी काफ़ी बढ़िया। देख सकते हैं थनों की बनावट इस गाय की, दांत में मिली हुई है और चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी इस गाय के नीचे में बताई जा रही है। डिमांड फोर्टी फाइव थाउजेंड इसका रखा गया है। तो ये गाय कुछ हद तक प्राइस में ठीक है, हालांकि प्राइस कम ज़्यादा भी कर दिया जाएगा, कोई फिक्स प्राइस नहीं है। बच्चा इसके नीचे मेल है, तो एक बार करीब से इसका अडर जो है, बनावट है अडर की, वो दिखाना चाहूँगा। ये एंगल से आप देख सकते हैं, हाइट लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं है और जर्सी में ऐसे भी बहुत ज़्यादा आपको हाइट और लेंथ देखने को नहीं मिलता है। तो चौदह लीटर मिल्किंग कैपेसिटी, फोर्टी फाइव थाउजेंड इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा मेल जो कि देख पा रहे हैं वहाँ पे ब्लैक कलर का। तो देखा आपने गाय, प्राइस कम ज़्यादा कर दिया जाएगा, फिक्स प्राइस नहीं है। चलिए एक और गाय है, इसका वीडियो कवर करने के बाद फिर वीडियो को करेंगे अंत। इस गाय की डिटेल आपको देता चलूँ, छः दांत पे है और दस लीटर मिल्किंग कैपेसिटी। डिमांड की अगर बात की जाए तो छत्तीस हज़ार रुपये इस गाय का डिमांड रखा गया है। बच्चा मेल है, गाय थोड़ा सा दुबली पतली है, हालांकि मिल्किंग दस लीटर तो नहीं, लेकिन दोनों समय में इसे साढ़े सात आठ लीटर मिल्किंग करना चाहिए और प्राइस भी कम ज़्यादा कर दिया जाएगा। अगर किसी भाई को ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास अगर ये गाय मिलती है तो मेरे हिसाब से ठीक है, लेना चाहिए। हालांकि प्राइस छत्तीस हज़ार ज़्यादा लग रहा है मुझे। तो बच्चा जो बैठा हुआ है वो बाछा बच्चा है, मेल बच्चे के साथ में वाइट कलर का बच्चा जो देख पा रहे हैं, और ये राइट साइड वाला दूसरी गाय का बच्चा है, तो लेफ्ट साइड वाला बच्चा था। तो चलिए वीडियो को करेंगे अंत। वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं।